क्या दो मौजूदा आत्म ग्यानी गुरू एक दूसरे से असहमत हो सकते हैं? जैसा कि मैंने सुना है उश्वर रजनीस जे कृष्ण मूर्ती के तरीकों से असहमत थे? लोग किसी भी बात से सहमत या असहमत हो सकते हैं? अगर आप मुझसे बाग करें, किसी भी बारे में, कला, संगीत, राजनीती, कुछ भी, शायद मैं आपकी कही हर बात से असहमत ही जता हूँ. नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि आप मौजूदा आत्म ग्यानी हैं, पर मैं किसी से भी असहमत हो सकता हूँ. लेकिन, अगर हम जीवन पर ध्यान दे, तो सेहमती या सेहमती की कोई जरुत ही नहीं है, क्योंकि ये जैसा है, वैसा है, इस बारे में कोई सेहमत या सेहमत नहीं होता, लेकिन संस्कृति के बारे में, कपड़ों के बारे में, संगीत और कला के बारे में, राजनीती के बारे में हम कई मायनों में सहमत और असहमत हो सकते हैं है ना और जितना हम असहमत होते हैं उतना ही बहतर है आ आया ना अपने आस-पास के चीजों में अगर आप असहमत हैं यानि अगर आप खुश हैं और असहमत हैं आप अगर एक दुखी व्यक्ति हैं, फिर आप असेहमत होते हैं तो आप लड़ेंगे. अगर आपके दिमाग में थोड़ी समझ है, तो असेहमती चीजों को हमेशा बहतरी की ओर ले जाती है, है ना? मान लीजे कि आप और में असेहमत हैं कि इसे कैसे रखा जाएं, तो हम यहाँ बैटकर अगले दो दिन तक बहस कर सकते हैं और फिर शायद कुछ वाकई सुन्दर निकल कर आएं. पर जैसे ही हम असेहमत होते हैं, हमें गुस्सा आ जाता है, हम लड़ने लगते हैं, ऐसे लोग अलग हैं. तो अगर आप खुशी सेहमत होकर, जीवन के सबसे छोटे पहलूओं पर भी बहस करते हैं, यह पूरी तरह ठीक है. एसा कुछ जरूरी नहीं है कि आपको हर किसी सेहमत होना है, इसकी जरूरत नहीं, क्योंकि जब आस-पास की भौतिक चीजों की बात आती है, तो हम में से हर कोई इसे अलग तरह देखता है, इसलिए इतनी विविद्धता में जीवन घटित हुआ, है ना? इतनी सारी भाषाएं, इतने तरह के संगीत, कई तरह की कलाएं, इतनी सारी, बहुत सी चीजें घटित हुई हैं, क्योंकि अगर हर कोई सेहमत होता, तो हम सभी गुफा में रह रहे होते हमा सेहमत थे, शायद अगर आप एक गुफा मानव के बेटी होती ही, अगर आप एक जोपडी बनाना चाहता हूं, वहां बहार, तो मुझे यकीन है कि आपके पिता असेहमत होते, हाया ना, वो कहते क्यों, गुफा अच्छी है, और गुफा में रहने के सभी गुण, उन्होंने आपको समझा दिये होते, लेकिन आपने असेहमत ही जताई, इसलिए जोपडी बनी, इसलिए लाखों दूसरी चीज़े आई, है ना, तो ये बिलकुल ठीक है, आत्मग्यानी हो या ना, आप लाखों चीज़ों के बारे में असेहमत हो सकते हैं, इससे क्या समस्या है, लेकिन अगर आप मूल तक पहुंचते हैं, तो ना आपको सेहमत होना है, ना सेहमत ह होना है, ये जैसा है, ये वैसा ही है, अस्तित्तो को आपके सेहमती या असेहमती की जरूरत नहीं है, ये बस यहां है, भौतिक, मनो वैज्ञानिक और भावनात्मक को सेहमती या असेहमती की जरूरत है, आप ऐसे लोगों के साथ रहने की कोशिश करते हैं, जो आपसे सेहम अगर आपके अंदर आपसे असेहमती जताने वाले लोगों के बीच हमेशा रहने की समझ और संभाव है, तो आप देखेंगे कि आप बहुत एक दुनिया में चीजों को बहुत बहुतर तरीके से करेंगे. अगर आपके पास सिर्फ वही लोग हैं, जो आपसे सेहमत हैं, तो इसका मतलब है कि आपने अपने चारों एक मूर्खों का जुन्ड इकठा किया हुआ है, जो हर बात पर कहेंगे अदुसरीपा, अदुसरीपा. गाव में, हर गाव में, शब्दों की कमी की वजए से मैं कह रहा हूँ, गाव स्तरकर एस्षिवादी, हर गाव में एक होता है, और उसके साथ हमेशा एक असिस्टन रहेगा, एक चेला. वो जो भी कहें, चेला वहीं बैठा रहेगा, और कहेगा, अदुसरीपा. जिसका मतलब है, एक दम उम्दा, बिल्कुल सही. तो ये आदमी जो भी कहें, चेला बीच में कहता रहेगा, अदुसरीपा. तो अगर आप अपने आसपास, अदुसरीपा कहने वाले लोग इक अठा करना चाहते हैं, तो इसका मतलब आपको एक गंभीर समस्या है. अगर आप दुनिया में कुछ करना चाहते हैं तो आपको ऐसे लोगों को चुनना चाहिए जो आपसे सहमत ना हो जो आपसे असहमत होंगे जो चीजों को जैसा आप देखते हैं उससे हजार अलग तरीकों से देखेंगे सिर्फ तभी चीजें होंगी ना? लेकिन अस्तित्यों के मूल को ना तो सहमती की जरुरत है और नहीं असहमती की यह आपकी सहमती या असहमती नहीं मांग रहा आप बस इसमें विलीन हो सकते हैं इसके बारे में कोई दोराय नहीं